नमस्ते मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GK help with JRB पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे महाराणा प्रताप से संबंधित मोस्ट इम्पोर्टेंट 25 क्वेश्चनों के बारे में। दोस्तों, महाराणा प्रताप से संबंधित राजस्थान में आयोजित होने वाली प्रत्येक भर्ती परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपको ध्यान रखना ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो स्टार्ट करें, इससे पहले आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, महाराणा प्रताप का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? तो इसका बी ऑप्शन राइट है, कुंभलगढ़ में। दोस्तों महाराणा प्रताप का जन्म है कुंभलगढ़ में हुआ था। दोस्तों कुंभलगढ़ का जो बादल महल है उसकी जुन्नी कचेरी नामक स्थान पर महाराणा प्रताप का जन्म है 9 मई 1540 को होता है। तो आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, 9 मई 1540 को महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप के समय अकबर ने शाहबाज खां को कितनी बार मेवाड़ पर आक्रमण के लिए भेजा? तो दोस्तों महाराणा प्रताप के समय अकबर है ये शाहबाज खां को तीन बार मेवाड़ पर आक्रमण के करने के लिए भेजता है, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। दोस्तों ये तीन बार जो आक्रमण होते हैं ये कुंभलगढ़ के युद्ध के नाम से जाने जाते हैं। कब कब आता है? सतहत्तर, पंद्रह सौ सतहत्तर, पंद्रह सौ अठहत्तर और पंद्रह सौ उन्यासी, यानी कि एक एक साल के गैप के बाद शाहबाज खां मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए आता है। तो याद रखना दोस्तों, तीन बार अकबर शाहबाज खां को मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए भेजता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगलों और महाराणा के सैनिकों के साथ दोनों पक्षों के जिन हाथियों ने बहुत वीरता दिखाई थी उनके नाम थे। तो दोस्तों ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा गया है, तो इसका जो बी ऑप्शन है वो राइट है, लूणा, रामप्रसाद, गजमुक्त और गजराज। ये हाथी दोस्तों दोनों पक्ष की तरफ से युद्ध में लड़ते हैं। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि मानसिंह का हाथी मर्दाना है वो भी इस युद्ध में लड़ता है और हवाई जो कि अकबर का हाथी है वो भी इस युद्ध में लड़ता है। तो आपको याद रखना है, लूणा, रामप्रसाद, गजमुक्त, गजराज। दोस्तों ये रामप्रसाद हाथी है, ये महाराणा प्रताप का हाथी था और महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था, ये आपको मालूम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर ने राणा प्रताप को समझाने के लिए किसको प्रथम दूत के रूप में भेजा? तो दोस्तों अकबर क्या है, राणा प्रताप को समझाने के लिए एक शिष्टमंडल भेजता है जो चार भेजता है, लेकिन प्रथम जो भेजा गया था वो भेजा गया था जलाल खां कोरची को, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है। आपसे दोस्तों पूछा जा सकता है कि जलाल खां कोरची को महाराणा प्रताप के पास कब भेजा गया था? तो याद रखना दोस्तों पंद्रह सौ बहत्तर में। कब भेजा गया? पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में भेजा गया था। नेक्स्ट है, अकबर द्वारा महाराणा प्रताप से बातचीत हेतु भेजे गए दूतों का सही क्रम है। सही क्रम बताना है दोस्तों, यानी कि सर्वप्रथम कौन आया और उसके बाद निरंतर चार जो अकबर द्वारा दूत भेजे गए थे वो कौन कौन थे। तो दोस्तों इसका जो ए ऑप्शन है वो राइट है, जलाल खां, मान सिंह, भगवंत दास, टोडरमल। यानी कि जलाल खां कोरची सर्वप्रथम आते हैं और अंत में आते हैं टोडरमल। ये ध्यान रखना दोस्तों, क्योंकि आपसे पूछा जा सकता है कि महाराणा प्रताप को समझाने के लिए अकबर द्वारा अंत में भेजा गया दूत कौन था, तो टोडरमल था और प्रथम था वो जलाल खां कोरची था। दोस्तों जो प्रथम तो आता है बहत्तर में, बाकी तीन आते हैं तिहत्तर में, ये याद रखना। प्रथम जो जलाल खां कोरची है ये बहत्तर में आता है और बाकी जो तीन है ये तिहत्तर में आता है, तो आपको याद रख सकते हैं तीन से तिहत्तर, मानसिंह है, भगवंत दास, टोडरमल। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी का युद्ध कब हुआ? तो दोस्तों हल्दी घाटी का युद्ध है यह पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान देना कि हल्दी घाटी का युद्ध जो एक्यूरेट डेट है वो है 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी को हुआ था। हल्दी घाटी जो स्थान है वो राजसमंद जिले में है। कहाँ पर है? राजसमंद जिले में है। दोस्तों सेंटर में जो एग्जाम होते हैं वहां पर 21 जून पंद्रह सौ छिहत्तर डेट राइट मानी जाती है, तो आपको याद रखना है। अब अगर आप सेंटर में किसी भी एग्जाम की भर्ती देते हैं तो वहां पर 21 जून पंद्रह सौ छिहत्तर राइट होगा और अगर स्टेट लेवल पर देते हैं तो 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर राइट माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप की सेना का पठान सेनानायक था। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पठान सेनानायक, तो आपको याद रखना है हाकिम का सूर था। कौन था? हाकिम का सूर, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है तो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था। तो दोस्तों महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कहां पर होता है? ऑप्शन आपके सामने है दोस्तों, कुंभलगढ़ में, गोगुंदा में, चावंड में, चित्तौड़गढ़ में। दोस्तों महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक हुआ था गोगुंदा में, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। कहां पर हुआ था? गोगुंदा में। अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक कब हुआ था तो आपको याद रखना है अट्ठाईस फरवरी अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को। कब हुआ था? अट्ठाईस फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक गोगुंदा में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिवेर के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप की नई राजधानी थी। तो दोस्तों दिवेर के युद्ध के पश्चात महाराणा प्रताप की जो नई राजधानी थी वो थी चावंड। कौन सी थी? चावंड, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपको याद रखना है, दिवेर के युद्ध के पश्चात जो महाराणा प्रताप ने राजधानी बनाई वो थी चावंड। अगला क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध को किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा है? तो दोस्तों खमनोर का युद्ध, ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो दोस्तों खमनोर का युद्ध ये कहा है अबुल फजल ने। किसने कहा है? अबुल फजल ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने कितने वर्षों तक शासन किया? तो दोस्तों महाराणा प्रताप ने 24 वर्षों तक शासन किया था, यानी कि बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट है। मैंने आपको बताया दोस्तों 32 वर्ष की आयु में 28 फरवरी पंद्रह को महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक होता है, कहां पर? गोगुंदा में। और इनका जो देहांत होता है वो होता है 19 जनवरी पंद्रह सौ सतानवे को। तो आपको याद रखना है दोस्तों, ये जो टाइम पीरियड है वो है 24 वर्ष। तो ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ का मैराथन की संज्ञा दी है? तो दोस्तों मेवाड़ का मैराथन है ये कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को कहा है? तो आपको याद रखना है दोस्तों, दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन की संज्ञा दी है, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। दिवेर का युद्ध, इसे कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ का मैराथन कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने मुगल सेना को बुरी तरह से पराजित किया था। तो दोस्तों कहां पर महाराणा प्रताप ने मुगल सेना को बुरी तरह से पराजित किया था? कुंभलगढ़ में, बयाना में, खातौली में, दिवेर में। तो दोस्तों दिवेर के युद्ध में महाराणा प्रताप ने मुगल सेना को बुरी तरह पराजित किया था, यानी कि इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इतिहासकारों ने किस युद्ध को गोगुंदा का युद्ध की संज्ञा दी है? दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। गोगुंदा का युद्ध किस युद्ध को इतिहासकारों ने संज्ञा दी है? तो दोस्तों आपको याद रखना है, जो हल्दी घाटी का युद्ध, इसको इतिहासकारों ने गोगुंदा का युद्ध कहा है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन बताना है दोस्तों। सबसे पहले देखते हैं कथन ए, महाराणा प्रताप का जन्म। तो महाराणा प्रताप का जन्म दोस्तों कुंभलगढ़ दुर्ग में बादल महल के जूनी कचेरी में 9 मई 1540 को हुआ था। यह कथन एकदम राइट है। महाराणा प्रताप का देहांत 19 जनवरी पंद्रह सौ सतानवे को हुआ था, यह भी राइट है। हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर को हुआ था, यह भी सत्य है। और महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक दोस्तों, महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक होता है 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को। 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को महाराणा प्रताप का राज्याभिषेक गोगुंदा में होता है। तो आपको यह याद रखना है, इसका डी जो कथन है वो असत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध में कौन अकबर की तरफ से नहीं लड़ा? अकबर की तरफ से कौन नहीं लड़ा, इन ऑप्शन के आधार पर आपको बताना है। मानसिंह, आसफ खां, मियत्तर खां, झालामान। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट है, झालामान। झालामान है ये महाराणा प्रताप की तरफ से लड़े थे। तो आपको याद रखना है, मानसिंह, आसफ खां और मियत्तर खां ये तीनों अकबर की तरफ से लड़ते हैं, तो आपको याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप की छतरी कहां पर बनी हुई है? यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है राणा प्रताप की जो छतरी है वो बांडोली में बनी हुई है, यानी कि इसका बी ऑप्शन राइट है, बांडोली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन महाराणा प्रताप की ओर से नहीं लड़ा? महाराणा प्रताप की तरफ से कौन नहीं लड़ता है? तो दोस्तों इन ऑप्शन के आधार पर आपको बताना है, झालामान, हकीम खां सूर, पुंजा भील, बदायूनी। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन राइट है, बदायूनी। ये महाराणा प्रताप की तरफ से नहीं लड़ते, ये अकबर की तरफ से लड़ते हैं, यानी कि डी ऑप्शन इसका राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्थान से अमर सिंह ने मुगल सेनापति रहीम की बेगम को 1580 ईस्वी में उठा लिया, जिसे प्रताप ने ससम्मान वापस पहुंचाया? तो दोस्तों इसका बी ऑप्शन राइट है, शेरपुर से। शेरपुर से दोस्तों अमर सिंह जो कि महाराणा प्रताप के पुत्र थे, ये रहीम की बेगमों को उठाकर लेकर आ जाता है और इसे ससम्मान महाराणा प्रताप वापस पहुंचाता है। तो आपको याद रखना है इसका बी ऑप्शन राइट है, शेरपुर से उठाकर लाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने चावंड में किसका मंदिर बनाया? तो दोस्तों चावंड में महाराणा प्रताप ने मंदिर बनाया था, वो बनाया था चामुंडा माता का। किसका? चामुंडा माता का, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन राइट है। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा गया है, तो आपको याद रखना है चावंड में महाराणा प्रताप ने चामुंडा माता का मंदिर बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप किन किन को छोड़कर शेष मेवाड़ वापस जीत लेते हैं? तो दोस्तों महाराणा प्रताप है चित्तौड़गढ़ व मांडलगढ़, इनको छोड़कर शेष मेवाड़ पुनः जीत लेते हैं, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है, एक और दो दोनों, यानी कि चित्तौड़गढ़ और मांडलगढ़ को महाराणा प्रताप छोड़कर अन्य सभी जो क्षेत्र थे वो जीत लेते हैं, यानी कि डी ऑप्शन राइट है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने कहां से मेवाड़ की चित्रकला का स्वतंत्र विकास प्रारंभ किया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में बहुत बार पूछा गया। तो महाराणा प्रताप है ये चावंड से मेवाड़ की चित्रकला का स्वतंत्र विकास प्रारंभ करते हैं, यानी कि इसका सी ऑप्शन राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हल्दी घाटी के युद्ध के बाद निम्नलिखित में से किन सेनानायक के नेतृत्व में अकबर ने महाराणा प्रताप के विरुद्ध सैन्य अभियान भेजे? तो दोस्तों अकबर है यह महाराणा प्रताप के विरुद्ध सैन्य अभ्यास है दोस्त, सैन्य अभियान है अब्दुल रहीम खान खाना, शाहबाज खां और जगन्नाथ कछवा, इन तीनों के नेतृत्व में भेजते हैं, यानी कि इसका डी ऑप्शन राइट है, ए बी सी। तो याद रखना है दोस्तों, हल्दी घाटी के युद्ध के बाद सेनानायक के नेतृत्व में जो कि अब्दुल रहीम खान खाना, शाहबाज खां और जगन्नाथ कछवा, इनके नेतृत्व में अकबर महाराणा प्रताप के विरुद्ध सैन्य अभियान भेजता है। तो इसका जो डी ऑप्शन है वो राइट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप और अकबर के मध्य संघर्ष से संबंधित सत्य कथन है। तो दोस्तों कथन ए, अकबर ने महाराणा प्रताप के सौतेले भाई जगमाल को प्रलोभित करके जाजपुर की जागीर प्रदान की। तो दोस्तों याद रखना है यहाँ पर ये सत्य कथन है, जाजपुर की जागीर महाराणा प्रताप के सौतेले भाई जगमाल को अकबर प्रदान करता है। फिर है मानसिंह के चले जाने के पश्चात राणा प्रताप ने गोगुंदा को पुनः हस्तगत कर लिया, यह भी राइट है। राणा प्रताप ने इडर रियासत के नारायण दास को अकबर के विरुद्ध विद्रोह करने को उकसाया था, तो यह भी सही है। और डी ऑप्शन है, राणा प्रताप को पकड़ने का अंतिम असफल प्रयास पंद्रह सौ चौरासी पिचासी में छेड़ा गया जब जगन्नाथ कछवाहा को एक बड़ी सैन्य टुकड़ी के साथ भेजा गया। तो याद रखना है दोस्तों, अंतिम जो असफल प्रयास है पंद्रह सौ चौरासी पिचासी में जगन्नाथ कछवाहा के रूप में छेड़ा गया था, तो यह भी कथन सत्य है। तो इसका ई ऑप्शन राइट हो जाएगा, ये सभी कथन सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राणा प्रताप का प्रिय घोड़ा चेतक की समाधि कहाँ पर है? तो दोस्तों राणा प्रताप का प्रिय घोड़ा चेतक था और प्रिय हाथी का नाम था राम प्रसाद। तो आपको याद रखना है, इसी राम प्रसाद को अकबर गिरफ्तार करने के पश्चात इसका नाम परिवर्तित कर देता है, पीर प्रसाद कर देता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, क्या कर देता है, पीर प्रसाद। तो दोस्तों बताइए चेतक की जो समाधि है वो कहाँ स्थित है? तो इसका बी ऑप्शन राइट है, बलीचा गांव राजसमंद में चेतक की समाधि स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और दोस्तों ये क्वेश्चन है, कर्नल जेम्स टोड ने किस युद्ध को मेवाड़ की थर्मोपोली की संज्ञा दी है? क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। तो मेवाड़ की थर्मोपोली की संज्ञा दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध को दी है। किसने? कर्नल जेम्स टोड ने, जिसे राजस्थान इतिहास का पितामह कहा जाता है, यानी कि इसका ए ऑप्शन राइट है। दोस्तों मेवाड़ की थर्मोपोली क्यों का है? क्योंकि दोस्तों 480 ईसा पूर्व थर्मोपोली नामक युद्ध होता है। थर्मोपोली नामक स्थान पर फारस का शासक ज़ेर्क्सस और यूनान का शासक लियोनिडास के मध्य युद्ध होता है। दोस्तों फारस का जो शासक होता है ज़ेर्क्सस, उसके पास विशाल सेना होती है, लेकिन ये लियोनिडास होता है, इसके पास मात्र 300 योद्धा होते हैं, 300 योद्धा। तो इनके मध्य यह भयंकर युद्ध होता है, लेकिन लियोनिडास इस युद्ध में हार जाता है। इसी कारण दोस्तों मेवाड़ की थर्मोपोली की संज्ञा है वो कर्नल जेम्स टोड ने हल्दी घाटी के युद्ध को दी है। दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध में जो लड़ता है, जो मेवाड़ का योद्धा है, उस प्रत्येक योद्धा को भी कर्नल जेम्स टोड ने लियोनिडास कहा है। तो आपको याद रखना है दोस्तों, लियोनिडास प्रत्येक योद्धा को किसने कहा है? कर्नल जेम्स टोड ने मेवाड़ के प्रत्येक योद्धा को लियोनिडास कहा है। तो दोस्तों अब देख लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। महाराणा प्रताप के पिता का नाम उदय सिंह था। दोस्तों उदय सिंह के 25 पुत्र थे, इनमें जो सबसे बड़ा पुत्र था वो था महाराणा प्रताप। दोस्तों उदय सिंह राजा बनाकर जाते हैं किसको?
जगमाल को। लेकिन जो सामंत होते हैं वो क्या महाराणा प्रताप को राजा बना देते हैं। इसके कारण ये जगमाल है यह नाराज हो जाता है और अकबर के पास चला जाता है। अकबर इसे जाजपुर की जो जागीर प्रदान करता है, तो आपको याद रखना है। इसके बाद आपको याद रखना माता इंपॉर्टेंट है जयवंताबाई सोनगरा। जयवंताबाई सोनगरा महाराणा प्रताप की माता का नाम था। दोस्तों बचपन का नाम किक्का था। किक्का दोस्तों भीलों में छोटे बच्चे को कहा जाता है, तो आपको याद रखना है महाराणा प्रताप के बचपन का नाम किक्का था। और पहला राज तिलक दोस्तों गोगुंदा में हुआ था। कहां पर हुआ था? गोगुंदा में 28 फरवरी पंद्रह सौ बहत्तर को। और दूसरा जो विधिवत राज तिलक होता है वो होता है कुंभलगढ़ में। कहां पर होता है? कुंभलगढ़ में। तो क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि प्रथम राज तिलक कब हुआ था, तो याद रखना गोगुंदा में। और अगर क्वेश्चन ऐसे पूछा जाए कि विधिवत राज तिलक कब हुआ, तो आपको याद रखना है कुंभलगढ़ में। दोस्तों महाराणा प्रताप को सहायता प्रदान की थी भामाशाह ने और ताराचंद ने, तो यह भी इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि महाराणा प्रताप को आर्थिक सहायता किसने प्रदान की, तो भामाशाह ने। दोस्तों महाराणा प्रताप के घोड़े का नाम चेतक था और महाराणा प्रताप के हाथी का नाम क्या था? राम प्रसाद। और दोस्तों मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं कि इस हाथी को जब अकबर गिरफ्तार कर लेता है, इसका परिवर्तित नाम क्या रखता है? यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है कि राम प्रसाद का अकबर परिवर्तित नाम करके क्या रखता है। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट महाराणा प्रताप से संबंधित फैक्ट। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो दोस्तों लाइक जरूर करना और अपने मित्रों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। नेक्स्ट किस टॉपिक पर आपको वीडियो उपलब्ध करवाया जाए यह भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।